हरीश रावत जी ने आज रायता पार्टी की है और ककड़ियाँ खिलाई हैं लोगों को, जानेंगे क्या राजनीति में रायता फैला हुआ है। सर, डेमोग्राफिक चेंज की बात राज्य सरकार कर रही है, लगातार उनका कहना है कि पहाड़ के कई इलाकों में ऐसे लोग हैं जिनकी संख्या बढ़ती जा रही है जो Uttarakhand के नहीं हैं।
यदि ऐसा कुछ है तो उसके लिए विशुद्ध रूप से केवल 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 भाजपा जिम्मेदार है। हम हमारे कार्यकाल तक जो है ऐसी जो आवक थी वो बहुत सीमित थी और केवल सेलेक्टेड लोगों को ही, जिनको आ, पुलिस क्लियरेंस आदि के बाद ही बसाया जाता था। और भाजपा के समय में सारे नदी नाले खाले सब उजाड़ दिए, सब जगह बसाए इन्होंने भाजपा के लोगों ने। और आज अब उसका बहाना लेकर के Uttarakhand के लोगों के, के को ये भावनात्मक शोषण करने का काम कर रहे हैं। सत्यता यह है कि यदि कोई डेमोग्राफिक चेंज डेमोग्राफिक चेंज के लिए जिम्मेदार है तो भारतीय जनता पार्टी और उसके जो है 2017 के बाद के मुख्यमंत्री गण जिम्मेदार।
अच्छा, Uttarakhand के कई इलाकों में हमने देखा कि मुस्लिम विरोधी पोस्टर भी लगे, क्या इसमें कुछ सच्चाई है कि पहाड़ के कई इलाकों में मुसलमानों की संख्या बढ़ने लगी?
भाजपा के लोगों की कायराना हरकत है। इनके बाद लोगों को बताने के लिए कोई विकास के काम और सामाजिक कल्याण के काम नहीं है, इसलिए जो है ये केवल कभी मुसलमान के नाम पर, किसी मजार के नाम पर, कभी यूसीसी के नाम पर घूम फिर करके इनके पास एक ही वो है कि ये किस तरीके से चर्चा के केंद्र बिंदु में मुसलमान भाइयों को लाएं ताकि उसके नाम पर ये चुनाव। अब इनका खेल लोग समझ गए, लोग कह रहे हैं भाई हमको इन्हीं के साथ रहना है यहाँ, ये हमारे हिस्सा हैं, यहाँ के हमारी समाज के हिस्सा है, तो तुम इनसे इनके इनके प्रति हमारे मन में क्या भावना भरना चाहते हो? तो लोग अब भाजपा की इस पॉलिसी को रिजेक्ट कर।
एक आखिरी सवाल है मेरा, Uttarakhand के अंदर महिलाओं की सुरक्षा को लेकर के CONGRESS लगातार राज्य सरकार पर आरोप लगा रही है, क्या ऐसा कुछ है कि भाजपा के लोग इस चीज़ में शामिल हैं?
सेवेंटी परसेंट केसेस में जो है भाजपा के मंडल अध्यक्ष से लेकर के पन्ना तक, हा? ये लोग संलिप्त पाए गए हैं, सब रिपोर्ट में हैं और उनको बचाने की कोशिश हो रही है। मेडिकल नहीं करवाया जा रहा है, मेडिकल कानूनन जो है जैसे रिपोर्ट आती है तो तत्काल मेडिकल होना चाहिए, लेकिन छः छः सात सात दिन विलंबित मेडिकल करवाया जा रहा है ताकि साक्ष्य नष्ट हो सके। प्रमाण ये बचाने की कोशिश कर रही है भाजपा और सत्ता बचाने की कोशिश कर रही है। ये साफ दिखाई दे रहा है, सल्ट के मामले में दिखाई दे रहा है, ये ये जो है लालकुआ वाले मामले में दिखाई दे रहा है, शांतरशा वाले मामले में दिखाई दे रहा है, सब मामलों में साफ दिखाई दे रहा है।
हमारे साथ बात करने के लिए Uttarakhand के पूर्व मुख्यमंत्री और CONGRESS के वरिष्ठ नेता हरीश रावत शामिल थे। हरीश रावत का कहना है कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी डेमोग्राफिक चेंज को लेकर के लगातार बात कर रही है, उसकी जिम्मेदार भी वो खुद है, क्योंकि जिस तरह से Uttarakhand में बाहर के लोग आकर के बसे हैं उनका कोई सत्यापन नहीं हो पाया और अब ये सत्यापन ड्राइव जो चलाई जा रही है एक राजनीति का हिस्सा है, क्योंकि अगर भारतीय जनता पार्टी चाहती या उनकी सरकार चाहती तो इस प्रकार का डेमोग्राफिक चेंज नहीं आता।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।